No return का क्या मतलब होता है, ये आज की इस वीडियो में सीख लेते हैं। No return का दो तरीके से इस्तेमाल किया जा सकता है। No return का मतलब होता है कोई वापसी नहीं, यानी कि इसका हम दो तरीके से ऐसे इस्तेमाल कर सकते हैं। एक तो मान लीजिए आप कहीं चले गए और वहाँ से वापस नहीं आ सकते, या कोई व्यक्ति कहीं चला गया वहाँ से वापस नहीं आया, या कोई चीज़ वापस नहीं आई, तो उसको No return कह सकते हैं। इसके अलावा कई बार आप कोई प्रोडक्ट खरीदते हैं तो कुछ प्रोडक्ट्स ऐसे होते हैं जिनमें अगर कोई प्रॉब्लम आती है तो वो आप रिटर्न कर सकते हैं, या कुछ कंपनीज या कुछ दुकानदार आपको ये सुविधा देते हैं कि भाई अगर आपको प्रोडक्ट पसंद नहीं आया तो आप हमें वापस दे दीजिए, अपने पैसे ले लीजिए। तो जिन प्रोडक्ट्स पर ये सुविधा नहीं होती है, यानी कि जिन प्रोडक्ट्स को आप वापस नहीं कर सकते हैं, उनको No return कहा जाता है। यानी कि जैसे आप ये कहें कि उन्होंने मुझे स्टोर पर सूचित किया कि खरीदारी पर कोई वापसी नहीं होगी, यानी कि एक बार खरीद लिया आपने कोई चीज़ तो वो आपकी हो गई, उसे आप रिटर्न नहीं कर सकते। तो आप कह सकते हैं they informed me at the store that the purchase was no return. या अगर आप ये कहना चाहें कि दुर्भाग्य से इलेक्ट्रॉनिक स्टोर में खोली गई वस्तुओं पर कोई वापसी नीति नहीं थी, तो आप कह सकते हैं unfortunately the electronic store had no return policy on opened items, यानी कि खुले हुए आइटम्स को आप दोबारा रिटर्न नहीं कर सकते, वापस नहीं दे सकते हैं।
अब आप ऐसे ही किसी भी वर्ड का मतलब हिंदी और इंग्लिश में यूट्यूब पर सर्च कर सकते हैं, आपको मेरी वीडियो मिल जाएगी जिसमें आप बिना किसी फालतू बकवास के सीधा उस वर्ड का मतलब समझ पाएंगे। तो ऐसी ही वीडियोस को देखते रहने के लिए चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को प्रेस करें।